हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा कि जो बोर्ड रिजल्ट 2020 है उसकी बिग अपडेट है वो आप लोगों के पास आ गई है। जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ में आप चाहे कोई से ही बोर्ड में हो, चाहे आप राजस्थान बोर्ड में हो, सीबीएसई बोर्ड में हो या यूपी बोर्ड में हो या एमपी बोर्ड में हो, उन सब के लिए सरकार ने अध्यापकों को और जो स्टेट गवर्नमेंट है उनको क्या आदेश दिए हैं कि किस तरीके से आपको कॉपियाँ चेक करनी है और किस तरीके से और कौन सी डेट को आपको क्या करना है, रिजल्ट देना है, इसके लिए आदेश है वो दे दिए हैं। तो सबसे पहले अपने जो एचआरडी मिनिस्टर है उनकी मैं आपको बताऊं तो उन्होंने ट्वीट करके लिखा है, obtained valuable suggestion for the state governments regarding issues related to school education. Our priority has always been safety and security of student and teachers. उन्होंने लिखा है कि जो भी एग्ज़ाम होने वाले थे सीबीएसई के लिए, तो उनमें जो मेन प्रॉब्लम है वो कोरोना की वजह से आ रही है, तो उसमें सेफ्टी और सिक्योरिटी है वो बहुत ज़रूरी है। तो अभी जो बहुत सारे पेरेंट्स हैं उन लोगों ने सीबीएसई जो बोर्ड के एग्ज़ाम कंडक्ट होने वाले थे जुलाई में, उसके रिगार्डिंग उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जो है वो अप्लीकेशन लगाई है कि वो एग्ज़ाम है वो एक बार नहीं हो और स्टेट गवर्नमेंट है वो सॉरी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो उस पर विचार कर रही है। अब decision on CBSE exam date along with the JEE mains and NEET likely tomorrow, तो वो जो भी डिसीजन होगा वो कल आप लोगों को पता चलेगा, ठीक है। और सबसे पहले अपन बात करें राजस्थान बोर्ड की, तो उनमें यहाँ पे न्यूज़ आ रखी है कि जो बच्चों की उत्तर पुस्तिकाएं हैं वो दस दिन में ही जांच करनी होगी। दस दिन में ही जांच करनी होगी, मतलब आपका जो रिजल्ट है, अगर अपन आज से बात करें दस दिन बाद में आपका रिजल्ट आ जाएगा, मतलब लगभग दस जुलाई को, ठीक है। इसी तरीके की जो न्यूज़ है वो बार-बार है वो आ रही है। और कॉपियां जांच करने के लिए जो सरकार ने आदेश दिया है कि आपको हर स्टूडेंट को जिसने थोड़ा भी तरीके से काम किया है, कॉपी में लिखा है, उसको आप Lockdown को और कोरोना को ध्यान में रखते हुए उसको पास कीजिए। अगर किसी ने क्वेश्चन है वो ठीक से नहीं किए हैं, शब्दों की लिमिट का ध्यान नहीं रखा है, तो उसके नंबर वहाँ पे काटे जाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा विद्यार्थियों को वहाँ पे पास किया जाएगा। तो ये एक अच्छी खबर साबित हो सकती है। और अगर देखा जाए तो जैसे राजस्थान बोर्ड में अभी पेपर हो रहे हैं, जैसे क्लास ट्वेल्थ का मैथ का जो पेपर हुआ था उसमें भी बहुत सारी गड़बड़ी थी। अब क्लास टेंथ के भी पेपर होने वाले हैं, तो जिस तरीके से पेपर में गड़बड़ी चल रही है तो उस हिसाब से जो सरकार को जल्दी से जल्दी डिसीजन लेके कुछ बोनस अंक का अच्छा सा जो मार्क है वो रास्ता जो है वो निकालना चाहिए, ताकि बच्चों को भविष्य को ध्यान में रखते हुए उनको अच्छे नंबर मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।